नमस्कार दोस्तों, आज हम फिर एक बार आपकी समक्ष एक ऐसे मनुश्य की जीवनी लेकर प्रस्तुत है, जोनों ने अपने जीवन में अपनी कड़ी मैनस से न केवल सफलता के शिगर को चुआ, परंतो इतनी प्रस्ति भी प्रात की कि वह कहीं लोगों के प्रिजनास को तर बिल गेट्स का पुरा नाम विलियम हेंड्री गेट्स है, इनका जन्म 28 अक्टुमबर 1955 को वाशिंग्टन के सियेटल में हुआ, इनके परिवार में इनके अतिरिक चार और सदस थे, इनके पिता विलियम एच गेट्स जो की एक मशूर वकिल थे, इनकी माता मेरी मैक्सवेल जो प्रथम इंटरस्टेट बैंक सिस्टेम और उनाटेट के निदेशक मंडल की सदस से थी, तथा इनकी दो बेने जिनका नाम क्रिस्टी और लिपी हैं, उनके माता पिता उनके लिए कानून में करियर बनाने का स्वपन लेकर बैटे थे, परन्तु उन्हें बजपन से ही क दूर टंकर टर्मिनल तथा जनरल इलेक्रिक कम्पूटर पर एक कम्पूटर प्रोग्राम खरीदा, जिसमें गेट्स ने रूची दिखाई, ततपस्चा अत्मात्र 13 वर्ष की आयू में उन्होंने अपना पहला कम्पूटर प्रोग्राम लिखा, जिसका नाम टिक टैक टो तथा इसका प्रयोग कम्पूटर से खेल खेलने हेतू किया जाता था, बिल गेट्स इस मशिन से बहुत अधिक प्रभावित थे, तथा जानने को उसुप थे कि यहां सॉफ्ट्वेर कोर्स किस प्रकार कार्य करते हैं, मात्र 17 वर्ष की उमर में उन्होंने अपने मित्र हेल के साथ मिलकर ट्राफ और डाटा नामक एक उपकरम बनाया, जो इंतेल 8008 प्रोसेसर पर अधारित ट्राफिक काउंटर बनाने के लिए प्रविक में लाया गया, 1973 में वहल लेकसाइट स्कूल से पास हुए, तथा उसके पस्चात बहु प्रचलित हार्वर्ड कॉलेज में उ तथा यह उस समय का परसनल कम्पूटर के अंदर चलने वाला सबसे वहन योग्य चीप था, जिसके पस्चात बिल गेट्स को यहाँ अशास हुआ कि समय द्वारा दिया गया यहाँ सबसे उत्तम अवसर है, जब उन्हें अपनी स्वई की कमपनी का आरम करना चाहिए, M.I.T.S. Micro Instrumentation and Telemetry Systems जिनोंने एक माइक्रो कम्पूटर का निर्मान किया था, उन्होंने गेट्स को एक प्रदरिशनी में उपस्तित होने की सामती दी, तथा गेट्स ने उनके लिए Altair Emulator निर्मित किया, जो मिनी कम्पूटर और बात में इंटर्प्रेटर में सक्रियर तथा अपने पहले कार्याले की स्थापना अल्बुकर्ब मेही की 26 नवंबर 1906 को उन्होंने Microsoft का नाम एक व्यापारिक कम्पनी के तोर पर पंजीकुरूत किया Microsoft बेसिक कम्पूटर के चाहने वालों में सबसे अधिक लोग प्रिया हो गया था 1976 में ही Microsoft M.I.T.S. से पुर्णता स्वतंत्र हो गया तथा Gates और Allen ने मिलकर कम्पूटर में प्रोग्रामिंग भाषा सौफ्टवर का कार्या जारी रखा इसके बाद Microsoft ने अल्बुकर्ण में अपना कार्याले बंग कर बेलेव वाशिंग्डर में अपना नया कार्याले खोला द्वारा लिखे गए वह जारी किये गए code की प्रतिक पंक्ति की समिक्षा भी वहां स्वई ही करते थे इसके बाद जानीमानी कंपनी IBM ने Microsoft के साथ काम करने में रूची दिखाई उन्होंने Microsoft से अपने personal computer के लिए basic interpreter बनाने का अनुरोद किया कई कठिनायों से निकलने के बाद Gates ने CTL Computer Produce के साथ एक समझोता किया जिसके बाद एकी कुरूद licensing agent और बाद में 86 DOS के वह पूर्ण आधिकारिक बन गया और बाद में उन्होंने इसे IBM को 80,000 डॉलर के शुल्प पर PC DOS के नाम से उपलब्द कराया इसके पश्चात Microsoft का उद्यूग जगत में बहुत नाम हुआ 1981 में Microsoft को पुनर गठित कर Bill Gates को इसका चेर्मेन और निदेशक मंडल का अधिक्षब बनाया गया जिसके बाद Microsoft ने अपना Microsoft Windows का पहला संसकरन पेच किया 1975 से लेकर 2006 तक उन्होंने Microsoft के पत पर बहुत ही अधुकृत कार्य लिया उन्होंने इस दोरान Microsoft कमपनी के हित में कहीं मतुपुर्ण नियने लिये 1994 में Bill Gates का विवाँ फ्रांस में रहने वाली Melinda से हुआ तथा 1996 में इन्होंने जेनीफर केतोराइन Gates को जनम दिया इसके बाद Melinda तथा Bill Gates के दो और बच्चे हुए जिनके नाम Rory John Gates तथा Foybe Adele Gates है वरतमान में Bill Gates अपने परिवार के साथ Washington City, Medina में उपस्तित अपने सुन्दर घर में रहते है जिसकी किमत 1250 लाग डॉलर है साल 2000 में उन्होंने अपनी पत्नी के साथ मिलकर Bill & Melinda Gates Foundation की निव रखी जो की बार दर्शी से सचालित होने वाला विश्व का सबसे बड़ा चारिटेबल Foundation था उनका यह Foundation ऐसी समय से आओ के लिए कोश दान में देता था जो सरकार द्वारा नजर अंदाज कर दी जाती थी जैसे की कुरुशी, कम प्रतिनिदित्वा वाले अलपसंके समुदाव के लिए कॉलेज चात्र वृतिया, एर्स जैसी बिमारियों के निवारन हेतु हित्या दि साल 2000 में इस फाउंडेशन ने कैमरिज उनिवसिटी को 210 मिलियन डॉलर गेट्स कैमरिज चात्र वृतियों हेतु दान की साल 2000 तक बिल गेट्स ने 29 बिलियन डॉलर केवल परुप कारी कारियों हेतु दान में दे दी लोगों की उनसे बढ़ती हुई उमिदों को देखते हुए साल 2006 में उन्होंने यह गोशना की कि वह अब Microsoft में अशंकालिक रूप से कारिय करेंगे और Bill & Melinda Gates Foundation में पुर्ण कालिक रूप से कारिय करेंगे साल 2008 में Gates ने Microsoft के देनिक परिचालब प्रबंदन कारिया से पुर्णता विदा ले ली परंतु अध्यक्ष और सलाहकार के रूप में वह Microsoft में विद्यमान रहे Forbes की विश्व की सबसे अमिर लोगों की सुची में Gates का नाम लगातार 11 वर्षों तक पहले नंबर पर आता रहा उन्होंने दो किताबे भी लिखी The Road Ahead और Business at the Speed of Thoughts दोस्तो बिल गेर्स एक ऐसे शक्स की जिनका नाम सुनते ही दुनिया के सबसे पॉपुलर और महान उद्युक्पति का चित्र हमारे सामने आ जाता है दान करने के मामले में वे दुनिया के सबसे अमिर वेक्ति हैं कॉलेज में एक बार उनसे उनके लक्षय के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि वो 30 साल की उम्र तक मिलेनियर बनना चाते हैं लेकिन वह 30 साल तक मिलेनियर बन गये थे बिल गेर्स ने अपने जीवन में कभी हार नहीं मानी उनका हमेशा से ही ऐसा मानना था कि गलतिया तो सभी से होती है लेकिन उन गलतियों को जो सुधारने का प्रयास करे वही जीवन में सफल हो पाता है बने रहे हमारे साथ ऐसे ही नए मोटिवेशनल वीडियो देखने के लिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चानल ताकि आपको मिलते रहे हैं नए अपडेट्स हमारे नेक्स वीडियो के तो तिल देन बाइबाइ